नमस्कार मैं हूँ किरेन आप देख रहे हैं जनसंदेश टाइम्स उत्तर प्रदेश के कास गंज सदर कोतवाली के हवालात में बंद एक युवक द्वारा आत्महत्या करने का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि एक लड़की को भगाने के आरोप में युवक को पूछ ताच के लिए एक दिन पहले पुलिस ने उठाया था आत्महत्या की घटना के बाद पुलिस महकमे में हड़कम मच गया वही इस घटना के बाद मृतक के परिवार में कोहरा मचा हुआ है एस पी ने लापरवाही के आरोप में इंस्पेक्टर मुन्शी सहिद पाँच पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया है दरसल मृतक युवक की शिनाक्त सदरकोत वालिक शेत्र के नगला सेद अहरौली निवासी अलताफ के रूप में हुई है अलताफ को एक दिन पहले लड़की भगाने के आरोप में पूचताच के लिए उठाया गया था जहां मंगल बार की शाम को अलताफ ने किसी तरह हवालात में खुदकुशी कर ली हालांकि पुलिस ने युवक को जिलास्पताल भी पहुँचाया था लेकिन चिकत्सको ने वहां उसे मृत घोशित कर दिया पुलिस कस्टेडी में खुदकुशी करने के बाद पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है इस घटना के बाद पुलिस महकमे में बहुत जादा हडकंप का माहौल देखने को मिला तो वहीं पुलिस के प्रती ग्रामीडों में खासा गुस्सा पनप रहा है एस पी रोहन प्रमोद बोतरे ने इंस्पेक्टर सहित पाँच पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया है मृतक अलताफ मिया के पिता का कहना है कि उन्होंने कल यानि सोमवार की शाम आठ बजे लड़की भगाने के शक में पुलिस के पहुचने पर खुद अपने हाथों से अपने बच्चे को पकड़ कर पुलिस को सौब दिया था उन्होंने बताया कि जब वे दुबारा चौकी पर गए तो पुलिस वालों ने उन्हें फटकार कर भगा दिया 24 गंटे बाद उन्हें पता चला कि उनके बच्चे ने फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली है साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पुलिस वालों के हवाले करने के बाद भी उन्हें ये उम्मीद है कि पुलिस वालों ने ही उसे फासी लगा कर उसकी हत्या कर दी है फिलहाल पुलिस कप्तान रोहन प्रमोद बोत्रे ने बताया कि कास गंच कोतवाली के गाउं अहरौली के रहने वाले अलताफ पुतर चाहत मिया को एक लड़की भगाने के आरोप में पुछताच के लिए लाया गया था जब पुलिस उससे पुछताच कर रही थी तभी उसने पुलिस कर्मी से बातरूम जाने की बात कही पुलिस कर्मी ने उसे हवालात के अंदर बने बातरूम में भेज दिया थोड़े देर तक बाहर ना आने के बाद जब करमचारी ने जाकर देखा तो उसने अपनी जैकेट मे लगी टोपी को डोरी से बांध कर अपना गला कस लिया था वहां मौजूद कर्मचारियों ने बताया कि उक्त-अभियुक्त के गले से डोरी खोल कर ततकाल उसे अस्पताल ले जाया गया जहां पर कुछ देर उपचार होने के बाद ही उसकी मृत्ति हो गई जांच के दौरान प्रथम दृष्टिया लापरवाही बरतने के आरूप में पांच पुलिस कर्मियों को निलंबित किया गया है बने वाश्रूम में उसको भीजा गया उसने एक काले कलर का जैकेट जो पहना था उसमें हुड में लगे हुए एक नाडे से उसने जो वाश्रूम का जुनल है उसमें फसा के अपना गोटने की खुटने जो है वो कोशिश की थी जब बहुत समय बाहर नहीं आया तो पुलि अपने शहर की एसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए जनसंदेश टाइम्स के साथ का प्रादिट्ट कुछा जब प्रभ नहींग